जय श्री राम। में मैं हूं आपके साथ आपका अपना आचार्य राज मिश्रा। जो आज उपाय बताने जा रहा हूं ना, इसको सुन करके जितने भी लड़के हैं वो प्रसन्न हो जाएंगे, खुश हो जाएंगे। अच्छा, उपाय भी ऐसा ऑथेंटिक है, ऐसा उपाय नहीं है कि जिसको हवा में बताया गया है, जिसका कहीं प्रमाण नहीं है। उपाय ऐसा है जो स्वयं शिव जी ने बताया है, जो देवाधिदेव महादेव भगवान शिव के द्वारा बताया गया उपाय है। विंध्येश्वर संहिता और रुद्र संहिता में जो लिखा हुआ उपाय है, जाकर इसको पढ़ लीजिएगा, फिर कीजिए बेशक। बड़ा सुंदर उपाय है, सुंदर मनचाही पत्नी प्राप्त करने के लिए, जिनको हम मन से चाहें ऐसी पत्नी प्राप्त करने के लिए हमें सुंदर पत्नी प्राप्त हो। जो पत्नी वेद में वर्णित है कि पत्नी मनोरमाम देही मनोव्रतानुसारणी, जो पत्नी मेरे मन को प्रसन्नता देने वाली हो, मेरी जो आत्मा को प्रसन्न हो, जो मेरे मन को प्रसन्न हो, जो मेरे जीवन को आगे बढ़ाने वाली हो, जिसके आने के बाद मेरे घर में कलह उत्पन्न ना हो, जिसके आज बहुत सारे लड़के इस कारण से शादी नहीं करते हैं क्योंकि उनको लगता है कि अगर लड़की आ गई तो आने के बाद तो और बवाल शुरू हो जाता है, डाइवोर्स शुरू होता है, ये शुरू होता है, घर में अंतर्कलह शुरू हो जाती है, तो जो घर में एक प्रसन्नता का वातावरण है वो पूरी तरह से बदल जाता है। तो बहुत लड़के, अच्छी लड़की भी आज के समय में ढूंढना जितना मुश्किल अच्छा लड़का ढूंढना है, उतना ही मुश्किल अच्छी लड़की को ढूंढना है। अच्छी पत्नी प्राप्त हो जाए तो जीवन को तार देती है, जीवन को बदल देती है। और वही कारणवश अच्छी पत्नी ना प्राप्त हो तो पूरा जीवन तहस नहस हो जाता है। तो इसीलिए मुझे लगा कि देवाधिदेव महादेव भगवान शिव ही बदल सकते हैं और कोई बदल नहीं सकता है। अच्छी पत्नी वही दे सकते हैं। पत्नी मनोरमाम देही मनोव्रतानुसारणीम तारणीम दुर्ग संसार सागर कुलोद्भवाम, मेरे कुल को बेहतर करने वाली हो। एक मां अच्छी हो तो संतान अच्छी निकलती है, संतान के संस्कार अच्छे निकलते हैं। एक बहू अच्छी आ जाए तो घर स्वर्ग बन जाता है। मैं उस डिबेट पर नहीं जा रहा कि सास ससुर कैसे, उस पर नहीं जा रहा। मैं तो जस्ट पत्नी सुंदर कैसे प्राप्त हो, मन को लुभावनी कैसे प्राप्त हो, घर में सुख लाने वाली पत्नी कैसे प्राप्त हो, उसका उपाय जो देवाधिदेव महादेव भगवान शिव ने विंध्येश्वर संहिता रुद्र संहिता में लिखा है, मैं तो सिर्फ उस उपाय को आप तक पहुंचा रहा हूं। और वो उपाय क्या है? बेल के पुष्प। अब देखो कितना साधारण है और कितना सुंदर उपाय है। बेल के पुष्प तो आसानी से मिल जाते हैं भाई, बेल का फल मिल जाता है तो बेल का पुष्प भी मिल जाता है, बेल के पत्ते मिल जाते हैं, और ये सब कुछ भगवान शिव को बहुत प्रिय है।
तो बेल का पुष्प 108 पुष्प बेल के लेकर के, या जितने भी प्राप्त हो जाएं, बेल का पुष्प लेकर के श्रद्धापूर्वक, और शुक्रवार के दिन कोई भी लड़का श्रद्धा से, या जिसकी कारण बस एक मैरिज टूट गई है, दूसरी मैरिज आप करना चाहते हैं, या आपके वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम चल रहा है तो भी सुधारने के लिए श्रद्धापूर्वक ये बेल का पुष्प ले जाकर के एक लोटा पहले जल शिव जी को अर्पण करें। शिव जी के मंदिर में श्रद्धापूर्वक जाएं, एक लोटा जल अर्पण करें और जल अर्पण करने के बाद श्रद्धा से बेल का पुष्प अर्पण करें और अर्पण करते हुए बस एक प्रार्थना कर लें कि हे प्रभु, यदि जाने में अनजाने में इस जन्म या पूर्व जन्म में मुझसे कोई भूल हुई हो जिसके कारण मुझे एक सुंदर पत्नी नहीं प्राप्त हो पा रही हो या एक अच्छी लड़की नहीं प्राप्त हो पा रही है, या मेरा वैवाहिक जीवन ठीक नहीं चल रहा है, या मेरी जो जन्म संगिनी है मेरे आचरण व्यवहार, मेरे अनुसार व्यवहार नहीं कर रही है, तो अपनी कृपा प्रदान करें, मुझे एक सुंदर पत्नी प्राप्त हो, एक अच्छी पत्नी प्राप्त हो, ऐसा आशीर्वाद देते हैं। बस श्रद्धा से ये उपाय कर लीजिए। बस ये करना किस दिन है, शुक्रवार को ये उपाय करना है, मैंने बता दिया है। आपके जीवन में परिवर्तन आ जाएगा, आपको सुंदर पत्नी प्राप्त हो जाएगी, कामना पूर्ण हो जाएगी, शादी को लेकर के जो रुकावटें आ रही थी वो रुकावट दूर हो जाएगी। आप मुझे कॉल कर सकते हैं, रात को 9 बजे और दोपहर को 12 बजे लाइव आता हूं, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। कोई और प्रश्न आपके मन में है तो मुझे कॉल करके बात कर सकते हैं, मैं बात करता हूं। कोई कथा कराना चाहते हैं, शिव पुराण, श्री रामचरितमानस या भागवत की कथा, तो आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद आपका जुड़ने के लिए। जय श्री राम।